Hello everyone, my name is Prashant and welcome to the Career Smart Learners. Last video में हमने देखा था चैप्टर सेवन Triangles का इंट्रोडक्शन वाला पार्ट, उसी को ही हम आगे कंटिन्यू करने वाले हैं इस वीडियो में। तो ये वीडियो रहेगा part two of chapter seven Triangles, ठीक है। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था ये दो Triangles, ठीक है, इन दोनों को हमने कॉन्ग्रुएंट लिखा था। तो ये सिंबल वाइज हमने यहाँ पे लिख लिया है। इसको हम रीड कैसे करेंगे? Triangle ABC is congruent to triangle MNO, ठीक है। तो कॉन्ग्रुएंट से लिखने के बाद आपके पास सिक्स रिजल्ट मिलते हैं, ठीक है। तो कौन से कौन से रिजल्ट है वो हम यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे आपको सिक्स रिजल्ट दिख रहे हैं। A B equal to M N, B C equal to N O, ठीक है। ऐसे ही angle A equal to angle M, angle B equal to angle N यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है। तो ये सिक्स रिजल्ट आपको कॉन्ग्रुएंसी से मिलते हैं, ठीक है। अगर आपको फिगर नहीं गिवन है, सिर्फ ये चीज़ गिवन है आपको क्वेश्चन में, अगर आपको सिर्फ क्वेश्चन में ये चीज़ गिवन है triangle A B C congruent to triangle M N O, तो इस कॉन्ग्रुएंसी से ही आप ये सिक्स रिजल्ट निकाल सकते हो, ठीक है। वो कैसे निकालना है हम यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे मैं फिर से उस कॉन्ग्रुएंसी को यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, triangle A B C congruent to triangle M N O, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग पैटर्न देखना, कॉन्ग्रुएंसी के बाद आप जो भी रिजल्ट लिखते हो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। तो वो उसको थोड़ा ध्यान से देखना है। यहाँ पे सिक्स रिजल्ट यहाँ पे मिलने वाले हैं, तो वो कैसे मिलते हैं यहाँ पे आप पैटर्न देखना। ए से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ और बी पे ख़त्म हो रहा हूँ, तो ये होगा ए बी इक्वल टू, वही चीज़ आपको यहाँ पे भी फॉलो करनी है। तो यहाँ पे क्या होगा, एम इंटू एन, तो ये होगा एम एन, ठीक है। तो ये पहला रिजल्ट ऐसे मिल रहा है। अगर मुझे फिगर नहीं गिवन है तो मैं कॉन्ग्रुएंसी हेल्प से ऐसे लिखूंगा। सेकंड रिजल्ट में क्या बोल सकता हूँ, बी सी, तो मैंने यहाँ पे सेंटर से स्टार्ट किया, एंड पे ख़त्म हो गया, तो वही चीज़ आपको यहाँ पे भी फॉलो करनी है, B C equal to N O, ठीक है। लास्ट में क्या होगा, ए सी, यहाँ पे मैं क्या लिख रहा हूँ, ए सी, तो वही चीज़ आपको यहाँ पे भी फॉलो करनी है, एम ओ, ठीक है। तो कॉन्ग्रुएंस से लिखने के बाद आप ये पैटर्न वाइज आपको ये पहले तीन रिजल्ट आपको मिल गए। ये क्या है, साइड है ट्राइंगल की, ये साइड है, ए बी साइड है ट्राइंगल की, वो ट्राइंगल एम एन ओ का ये जो एम एन वाली साइड है वो दोनों आपस में इक्वल होंगे, ठीक है। अगर कॉन्ग्रुएंसी गिवन है तो आप ये तीन चीज़ लिख सकते हो, ठीक है। ये तीन चीज़ किसके बारे में थी, साइड के बारे में।
अभी जो तीन चीज़ और मैं लिख रहा हूँ वो है एंगल के बारे में। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट चीज़ क्या दिख रही है, ए, और यहाँ पे फर्स्ट चीज़ आपको दिख रही है एम। तो आप लिख सकते हो angle A equal to angle M, ठीक है। सेकंड चीज़ आप क्या लिख सकते हो, ये बी दिख रहा है आपको सेंटर में और यहाँ पे सेंटर में दिख रहा है एन, तो आप ऐसा लिख सकते हो angle B equal to angle N. और लास्ट में आपको यहाँ पे एंगल सी दिख रहा है, तो सामने आप लिख सकते हो एंगल ओ, ठीक है। अगर आपको फुल फॉर्म में लिखना है, यहाँ पे ये सिक्स रिजल्ट वही लिखा हुआ है मैंने, अगर आपको एंगल का नाम फुल फॉर्म में लिखना है तो वो, तो भी आपको यही चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है। फिर से यहाँ पे मैं कॉन्ग्रुएंसी लिख रहा हूँ, congruent to triangle M N O, ठीक है। अगर आपको फुल फॉर्म में एंगल का नाम लिखना है तो भी आपको यही चीज़ फॉलो करनी है, ठीक है। मुझे ऐसा बताना है कि एंगल बी ए सी किसके इक्वल होगा इस वाले ट्राइंगल में, तो सेंट पैटर्न क्या हो रहा है यहाँ पे फॉलो, बी, ठीक है, कैसे फॉलो हुआ, बी ए सी, ये वाला जो एंगल यहाँ पे है एंगल बी ए सी, इस वाले ट्राइंगल में कौन सा एंगल होगा जो इसके इक्वल होगा, तो आप यहाँ पे ये आंसर आपको बताना है। तो वो कैसे बताओगे आप, जो पैटर्न यहाँ पे फॉलो हुई है वही पैटर्न आपको यहाँ पे भी फॉलो करना है। तो यहाँ पे आप क्या फॉलो करोगे, यहाँ पे बी से स्टार्ट हुआ है तो यहाँ पे भी आप एन से स्टार्ट करोगे, एंगल एन, फिर बी के बाद ये फर्स्ट में गया तो आपको भी यहाँ यहीं पे ही जाना है, एन एम, और उसके बाद आपको लास्ट में जाना है। तो ये angle N M O B A C को इक्वल होगा, ठीक है। ऐसे ही दूसरा लिखते हैं यहाँ पे C B A, C B A, ठीक है, लास्ट में, फिर सेंटर में और फिर फर्स्ट में। तो वही चीज़ आपको यहाँ पे भी फॉलो करनी है। अगर सी बी ए आपको बताने कि वो कौन से एंगल पे इक्वल होगा तो यहाँ पे आपको वही चीज़ दिखानी है। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड क्या किया है हमने, थर्ड, सेंटर एंड फर्स्ट, तो यहाँ पे भी आपको पहले थर्ड क्या है ओ, फिर सेंटर में एन और लास्ट में क्या लिखा हुआ है एम, ठीक है। ऐसे जो भी अगर आपको जो भी एंगल पूछा है तो उसका आंसर आप लिख सकते हो, ठीक है। ये आगे जाके एक्सरसाइज के क्वेश्चन में बहुत काम की चीज़ है, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। पैटर्न फॉलो करना है, जो पैटर्न आप लेफ्ट हैंड साइड फॉलो कर रहे हो वही पैटर्न आपको राइट हैंड साइड फॉलो करना है, ठीक है। तो ये फुल फॉर्म एंगल के कैसे लिखने हैं वो बता दिए, और ये जो सिक्स रिजल्ट है वो हमने यहाँ पे देख लिए, ओके। इन सिक्स रिजल्ट का एक नाम है यहाँ पे, ये जो सिक्स रिजल्ट आपको मिलते हैं कॉन्ग्रुएंसी लिखने के बाद, ठीक है, तो इसका एक नाम दिया हुआ है, corresponding parts of congruent triangles are always equal. इसको शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखेंगे, सी पी सी टी, ठीक है? Corresponding parts of congruent triangle C P C T ठीक है? आर ऑलवेज इक्वल इसका मीनिंग क्या हुआ? Corresponding parts of congruent triangle ये दोनों कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल आपको दिख रहे हैं। ये ए बी इस ट्राइंगल का पार्ट है एम एन इस ट्राइंगल का पार्ट है। तो जब ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट है तो उनके ये पार्ट इक्वल होंगे, ऐसा ये चीज़ यहाँ पे बता रहे हैं, ठीक है? Corresponding parts of congruent triangles are always equal ठीक है? ऐसे यहाँ पे आप देखोगे बी सी इस ट्राइंगल का एक पार्ट है और ये एन ओ इस ट्राइंगल का एक पार्ट है। तो हमारी डेफिनेशन क्या बोल रही है कि ये दोनों आपस में इक्वल होंगे तो ये B C equal to N O pattern वही फॉलो होना चाहिए। यहाँ पे मैं कौन सी साइड बोल रहा हूँ? बी से लेके सी सेंटर से लेके एंड तक तो वही चीज़ यहाँ पे एन ओ ठीक है? ऐसे ही आप एंगल के बारे में बोल सकते हो जो अभी हमने यहाँ पे इस चीज़ में यहाँ पे डिस्कस कर लिया। ठीक है? तो इस रिज़ल्ट को हमने नाम दिया हुआ है सी पी सी टी तो ये चीज़ क्वेश्चन में बहुत काम की चीज़ है। ये एक्सरसाइज के क्वेश्चन में बहुत बार आप यूज़ करोगे सी पी सी टी एक और चीज़ कॉन्ग्रुएंसी के बारे में यहाँ पे triangle A B C congruent to triangle M N O ठीक है? आप triangle A B C congruent to N M O नहीं लिख सकते। अगर आप ऐसा लिख रहे हो तो फिर वो इस चीज़ के लिए वैलिड नहीं होगा। ठीक है? क्यों वैलिड नहीं होगा? क्योंकि अभी इसमें रिज़ल्ट में क्या होगा? इसके रिज़ल्ट में angle A equal to angle N हो रहा है। जल जबकि हमारे रिज़ल्ट में क्या आ रहा है? Angle A equal to angle M होना चाहिए। ठीक है? तो कॉन्ग्रुएंस से लिखते टाइम आपको बहुत ध्यान रखना है। अगर आप थोड़ा सा भी चेंज कर दोगे तो वो रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है? देखो यहाँ पे ट्राइंगल का नाम आपने सिर्फ़ एम की जगह पे एन लिख लिया और एन की जगह पे आपने एम लिख लिया तो वो रॉन्ग हो जाएगा कॉन्ग्रुएंसी ठीक है? वो इस ट्राइंगल के लिए वैलिड नहीं होगा, ये वैलिड होगा किसी और ट्राइंगल के लिए, ठीक है? तो नाम, जब भी आप नाम लिख रहे हो कॉन्ग्रुएंसी में तो वो नाम आपको ध्यान से लिखना है, ठीक है? तो ये हमने देखा कि कॉन्ग्रुएंसी कैसे लिखनी है, उसके रिज़ल्ट क्या होते हैं, ठीक है? नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे क्राइटेरिया फॉर कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल, ठीक है? ये पाँचों के पाँचों मेथड नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में हम सिर्फ़ इतना ही रख रहे हैं कि कॉन्ग्रुएंसी क्या होती है, ये सिक्स रिज़ल्ट कैसे निकालने होते हैं, ठीक है? ये फुल फॉर्म और ये जो शॉर्ट फॉर्म है दोनों आपको याद रखने हैं। Corresponding parts of congruent triangles are always equal. और थर्ड चीज़ हमने क्या देखी कि कॉन्ग्रुएंसी लिखते टाइम आपको नाम का ध्यान रखना है, ठीक है? अगर आप थोड़ा भी चेंज कर दोगे तो वो रॉन्ग हो जाएगा। तो ये वीडियो हम यहीं पे ही ख़त्म कर रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम ये जो क्राइटेरिया है ट्राइंगल की उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। Thank you for watching.